दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. जम्मू कश्मीर का मसला एक बार फिर सुर्खियों में है, काफी चर्चा हो रही है देश भर में। उसकी वजह यह है कि हाल की जो कुछ हत्याएँ जम्मू कश्मीर में, खासकर कश्मीर वैली में हुई हैं, उसको लेकर टेलीविजन चैनलों में, अखबारों में बहुत प्रमुखता से खबरें आई और ये एक इंप्रेशन बना कि 2019 में अगस्त महीने में सरकार ने जो फैसले लिए थे article 370 और 35 ए को निष्प्रभावी करने का, उसके बाद से जम्मू कश्मीर में बिल्कुल शांति आ गई थी, बिल्कुल सब कुछ ठीक हो गया था। ये इंप्रेशन इसलिए भी लोगों पर पड़ा था और मीडिया पर भी पड़ा था दिल्ली में कि सरकार की तरफ से जो इस्टेब्लिशमेंट था, चाहे वो सुरक्षा बलों का हो या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का हो, वो लगातार ये क्लेम किया जा रहा था कि अब article 370 को निष्प्रभावी किए जाने के बाद जम्मू कश्मीर जो दशकों से आतंकवाद, मिलिटेंसी, उग्रवाद का शिकार रहा, प्रभावी रहा वहां, अब वो शांति के रास्ते पर चल पड़ा है, विकास की अजस्र धारा बह रही है और सब कुछ ठीक हो जाएगा। इसलिए लोगों को अचानक जब ये खबरें हिंसा की आने लगी अखबारों में, टेलीविजन चैनलों में, तो लगा कि अरे ये क्या हो गया, सरकार तो कह रही थी कि सब कुछ ठीक है, बेहतर हो गया है, जम्मू कश्मीर एकदम सबके लिए निरापद हो गया है, लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, वहां सेटल हो रहे हैं, बहुत सारे लोगों को हम वहां पर डोमिसाइल, आई मीन उनको उनको वहां का रहवासी भी बना रहे हैं, वहां के वहां की एक तरह से वहां के रहन रहने के लिए स्थायी प्रबंध भी उनके लिए किया जा रहा है, एप्लीकेशंस पर एप्लीकेशन आ रही है लोगों की। तो आखिर ऐसा क्या है कि ये सब कुछ छिन्न भिन्न होता नजर आया? दोस्तों मैं आपको बताऊं, जम्मू कश्मीर में हिंसा का सिलसिला, हिंसा और प्रतिहिंसा दोनों का सिलसिला रुका नहीं था। सरकारी आंकड़े देख लीजिए या जो मिलिटेंसी और टेररिज्म के स्तर पर जो रिसर्च करने वाली बहुत सारी जो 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 शाखाएं हैं, जो बहुत सारी संस्थाएं हैं, उनके न्यूज पोर्टल अगर आप देख लीजिए तो उन सब में ये आंकड़े लगातार आ रहे थे। और मेरे पास जो एक बहुत प्रामाणिक आंकड़ा है कि 2019 के बाद, 2019 और 20, 2020 और 2021 के जो आंकड़े हैं वो 2019 में 42 नागरिक मारे गए थे, सुरक्षा बलों के 78 लोग मारे गए थे, आतंकी जो है एक मारे गए थे। आतंकी मतलब आतंकी या संदिग्ध उग्रवादी, जो भी आप कह लें। इसी तरह से 200 2020 में भी तैंतीस से ज़्यादा लोग नागरिक मारे गए थे, छप्पन सुरक्षा बलों के मारे जाने की सूचना दर्ज थी और 232 टोटल आतंकी या संदिग्ध उग्रवादी मारे गए थे। इसी तरह से 2021 में अब तक जो मौतें हुई हैं नागरिकों की, वो बत्तीस तैंतीस के आसपास बताई जाती हैं, बत्तीस तैंतीस। और इसमें जो इधर जो आ, मौतें हुई हैं, जो किलिंग्स हुई हैं, जो हत्याएँ की गई हैं, उसके पहले जो हत्याएँ की जा रही थी उसमें नागरिक भी थे और उसमें ऐसे भी लोग थे जो आ, एक तरह से जॉब करते हैं या कोई बिजनेस करते हैं। लेकिन ये जो सिलसिला अभी चालू हुआ अचानक, तो इसमें कुछ kashmiri pandit, खासकर जो बिजनेसमैन वहाँ के थे, उन पर जो एक हमला हुआ, उनकी जो हत्या हुई, और जो बिहारी मजदूर जो मारे गए, ये इसके बाद अचानक खबर जो है उछल पड़ी। लेकिन आप अगर ये देखें कि जहाँ तक हिंसा प्रतिहिंसा का मामला है, जो वो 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 सिलसिला जारी था, वो कहीं रुका नहीं था, उसमें संख्या घटती बढ़ती रही। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो लोग ये समझते आ रहे हैं कि 2019 के बाद कश्मीर बिल्कुल पटरी पर आ गया था, वो एक तरह से मुगालते में है, वो गलतफहमी के शिकार हैं। ये प्रामाणिक और वास्तविक स्थिति जम्मू कश्मीर की नहीं है, पहली बात। और दूसरी बात दोस्तों जो मैं करना चाहता हूँ आपसे, वो ये कि ऐसा क्यों हो रहा है, आखिर ये सिलसिला क्यों अचानक हम देख रहे हैं कि जोर पर थोड़ा सा आ गया है। ऐसा लगता है कि बहुत सारे लोग तुलना कर रहे हैं नब्बे और बानवे तिरानवे की, मैं ऐसी कोई तुलना नहीं कर रहा हूँ। जम्मू कश्मीर के एक बहुत साधारण वहाँ के मामलों को पढ़ने और समझने की कोशिश करने वाले एक जर्नलिस्ट के तौर पे मैं दोनों की तुलना नहीं कर रहा हूँ। उस वक्त की मिलिटेंसी और आज की मिलिटेंसी में फर्क है, उस समय के राजनीतिक परिदृश्य में और आज के राजनीतिक परिदृश्य में फर्क है। तो मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूँ कि वो उसी घटना, उसी दौर की एक तरह से पुनरावृत्ति हो रही है या हो जाएगी, पता नहीं आगे क्या होगा, उसको स्पेकुलेट करना मेरा काम नहीं है। लेकिन जो आज मौजूदा परिस्थिति है उसके बारे में मैं एक बात जरूर कह सकता हूँ कि ये नतीजा है 2019 में लिए गए सरकार के फैसले का। ये नतीजा है 2019 में लिए गए फैसले के बाद आगे जो होना चाहिए था पीस प्रोसेस के लिए, डायलॉग के लिए और एक तरह से लोगों के कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए, उसके अभाव का ये नतीजा है। बिल्कुल साफ शब्दों में मैं कह रहा हूँ ये बात। और कुल मिलाकर हमारी सरकार ने 2019 के बाद पूरे जम्मू कश्मीर को एक तरह से मिलिटराइज्ड यानी सैन्यीकृत एक इलाका बना दिया, राजनीतिक प्रक्रिया को बिल्कुल रोक दिया। और राजनीतिक प्रक्रिया होगी कैसे जब आपकी विधानसभा नहीं है, जब आपके चुनिंदा नेता नहीं है चुने हुए, कैसे होगी पॉलिटिकल प्रोसेस, कैसे चलेगी जब केंद्र की तरफ से कोई डायलॉग ही नहीं हो रहा है किसी से।
तो राजनीतिक प्रक्रिया के रुकने से दो ही बात केवल हो रही थी, या तो वहाँ पर मिलिटेंट्स अपने को रिऑर्गेनाइज कर रहे थे या सेना उनको काउंटर करने के लिए, पुलिस उनको काउंटर करने के लिए, सुरक्षा बल उनको काउंटर करने के लिए तरह तरह की अपनी रणनीति बना रहे थे। और आप देखते हैं कि प्रशासनिक स्तर पर इंटरनेट शटडाउन पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में भारत जो कि एक डेमोक्रेसी अपने को कहने वाला देश है, हालाँकि हमारी डेमोक्रेसी को दुनिया के जो डेमोक्रेसी का इंडी के इंडिकेटर्स हैं उनके हिसाब से जो इंडेक्स तैयार होता है उस इंडेक्स में हमारी डेमोक्रेसी को फ्लॉड डेमोक्रेसी यानी त्रुटिपूर्ण दोषपूर्ण लोकतंत्र कहा गया है। तो हम उस तरह से एक सुसंगत डेमोक्रेसी आज नहीं रह गए हैं और शायद कभी उस तरह से बहुत सुसंगत डेमोक्रेसी थे भी नहीं, लेकिन आज जैसे हालात पहले नहीं थे, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं है। आज हालात और खराब हो गए हैं। तो हम ये कहना चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर में हो ये रहा है कि कुछ भी ऐसा नहीं किया गया जो शांति प्रक्रिया को, राजनीतिक प्रक्रिया को आगे बढ़ावे और जनता की भागीदारी को बढ़ाए। वो लगातार ये सहारा लिया गया दमन का, लगातार इस बात का सहारा लिया गया कि कैसे लोगों की जुबान को बंद करके सिर्फ और सिर्फ अपनी जुबान चलाई जाए। इंटरनेट शटडाउन क्या था, और वो इंटरनेट शटडाउन का जो एक तरह से अनुकरण है पूरे मुल्क में होने लगा। हरियाणा में कोई झगड़ा हो तो इंटरनेट शटडाउन, उत्तर प्रदेश के लखीमपुरी लखीमपुर खीरी में कुछ हो इंटरनेट शटडाउन, कहीं भी आप अरुणाचल चले जाओ, असम चले जाओ, मणिपुर चले जाओ, मिजोरम चले जाओ, जहाँ भी जाओ वहाँ इंटरनेट शटडाउन, एक नया सिलसिला सा चल पड़ा। अब आप समझ सकते हैं कि इंटरनेट शटडाउन भी डेमोक्रेसी को एक तरह से दबाने का सिलसिला है। क्यों? क्योंकि आज के दौर में इंटरनेट के बगैर कौन क्या कुछ कर सकता है, पढ़ाई तक नहीं कर सकते बच्चे कोरोना दौर में, उसके लिए भी डिजिटल प्लेटफॉर्म चाहिए और इंटरनेट के बगैर वो संभव नहीं है। तो वैसे ही डिजिटल डिवाइड खड़ा कर दिया गया है देश में और ऊपर से शटडाउन। तो हमारा ये कहना है दोस्तों कि हमारी सरकार क्यों नहीं इस बात को समझती कि राजनैतिक मसलों को सिर्फ सेना पुलिस से हल नहीं किया जा सकता है। और यह बात केवल मैं नहीं कह रहा हूँ, यह बात भारत सरकार के जो प्रतिनिधि रहे हैं डायलॉग प्रोसेस के, वो भी कहते हैं। आप देख लीजिए दिलीप पडगांवकर कमेटी का क्या कहना था, आप देख लीजिए कि भारत की सेना के जो सर्वोत्तम सेना नायक जो जम्मू कश्मीर में पोस्टेड थे और जिन्होंने काम किया, आप, मैं बात कर रहा हूँ लेफ्टिनेंट जनरल दुआ की, दुआ साहब ने कई बार कहा, हुडा साहब तो इन्होंने भी कई बार कहा, और इस तरह के और बहुत सारे जनरल्स हैं जनरल हुडा के अलावा, और इन लोगों ने बार बार ये कहा है कि सेना, पुलिस या सुरक्षा एजेंसियाँ जरूरी हैं स्थितियों को नियंत्रण में रखने के लिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अंततः जम्मू कश्मीर में पॉलिटिकल लीडरशिप की जरूरत है जो डायरेक्शन दे। ये जम्मू कश्मीर में काम कर चुके लेफ्टिनेंट जनरल का इंटरव्यू है और उस इंटरव्यू में उन्होंने ये बात कही है।
तो हमारा कहना है कि आज की तारीख में भारत तालिबान से बात कर सकता है। रूस की राजधानी मास्को में हम तालिबान से निगोशिएट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। जिस तालिबान पर हम पिछले दो महीने से नाक भौं सिकोड़ रहे थे, हम उससे बात कर रहे हैं। तो हम अपने ही देश के लोगों से क्यों नहीं बात कर सकते? आफ्टर ऑल जम्मू कश्मीर हमारा है, जम्मू कश्मीर हमारा अविभाज्य अंग है, पार्लियामेंट कहती है, हमारे पार्लियामेंट का रिजोल्यूशन है। और पार्लियामेंट का रिजोल्यूशन ही नहीं है, हमारा एक्सेशन का जो दस्तावेज है वो भी साथ है, शिमला समझौता है, दिल्ली एग्रीमेंट है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर की आवाम की तरफ से जो सबसे बड़ा platform constituent assembly, state constituent assembly, राज्य की संविधान सभा, उसका अपना फैसला है। फरवरी 1954 में स्टेट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने एक्सेशन को अप्रूव किया था और नवंबर 1954 में उसको फाइनली घोषित किया था जम्मू कश्मीर की राज्य विधानसभा ने कि जम्मू कश्मीर भारत का अविभाज्य अंग है। ये संविधान सभा की बात है। तो अगर हम जम्मू कश्मीर को अपना मानते हैं, उत्तर प्रदेश की तरह, बिहार की तरह, राजस्थान की तरह, महाराष्ट्र की तरह, तो जम्मू कश्मीर को हम वो मोहब्बत, वो वो एक क्या बोलते हैं एसोसिएशन, वो सद्भाव क्यों नहीं दे सकते? क्या हमने पूरी जनता को, देश के पूरे समाज को ये मानकर हम चल रहे हैं कि एक राजा है और सभी लोग प्रजा हैं? अगर लोकतंत्र में राजा और प्रजा नहीं बल्कि जनता होते हैं और जनता के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, तो आखिर क्यों नहीं बात हो सकती है जम्मू कश्मीर की आवाम से? और जम्मू कश्मीर की आवाम से बात करने का मतलब है कि जम्मू कश्मीर की आवाम के नुमाइंदों से, और जाहिर है नुमाइंदा कोई राजभवन में बैठने वाला पदाधिकारी नहीं हो सकता, कोई आईजी नहीं हो सकता, कोई जनरल नहीं हो सकता, वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ही होना चाहिए। इसलिए दोस्तों, हमारा कहना है कि जम्मू कश्मीर के मसलों को जो लोग कहते थे कि सेटल हो गए, कहां सेटल हो गए? न तो राजनीतिक तौर पे सेटल हुए, न पार्लियामेंट्री तौर पे सेटल हुए, और न तो न्यायिक मंचों से सेटल हुए। हमको जहां तक याद है दोस्तों, और आपको भी याद होगा कि भारत की, भारत के न्यायपालिका का जो सर्वोच्च आसन है, supreme court of India, supreme court of India में 9 अगस्त 2019 को पहला पिटीशन गया था, पहली याचिका दायर की गई थी जो 370 पर हमारे देश की सरकार के फैसले को चुनौती देने वाली थी।
और 370 को निष्प्रभावी करने के फैसले को चुनौती देने वाली इस तरह की तकरीबन दो दर्जन दो दर्जन तकरीबन याचिकाएँ सुप्रीम कोर्ट में लंबित हैं। अभी तक 2019 में दायर याचिका पर सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने अभी तक कोई न तो फैसला किया है और न तो यूँ कहा जाए कि एक सिलसिलेवार सुनवाई का सिलसिला चला है। कुछ एक सुनवाइयाँ हुई हैं, लेकिन एक सिलसिलेवार जो एक त्वरित गति से मसले को आगे हल करना चाहिए था, वो आज तक न्यायपालिका के स्तर पर भी नहीं हुआ। और पार्लियामेंट के स्तर पर हमने फैसला एक कर लिया बहुमत से, लेकिन पार्लियामेंट्री जो फोरम्स हैं वो सिर्फ भारत की संसद तक सीमित नहीं है। संसदीय जो व्यवस्था हमारी है वो राज्यों में भी है। हमारा वहां के विधानसभा है, विधानमंडल है, वहां कोई चुनाव नहीं। हमने राज्यों को बांट दिया, यूनियन टेरिटरी बना दिया। ऐसा कभी देखा गया कि कोई एक पूर्ण राज्य अर्ध राज्य में तब्दील कर दिया गया हो, आंशिक राज्य में, और उसको यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया हो? लेकिन जम्मू कश्मीर को कर दिया गया, लद्दाख को बिल्कुल सेपरेट कर दिया गया। तो हम किसी भी मंच पर, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स पर देख लीजिए, पार्लियामेंट्री की बात थोड़ी देर के लिए मैंने मैंने अभी की, पॉलिटिकल लेवल पर कोई डायलॉग नहीं। तो पॉलिटिकल, पार्लियामेंट्री और जुडिशियल तीनों मोर्चों पर, तीनों फोरम्स पर एक तरह का एडहाकिज्म या तदर्थवाद लगातार जारी है। 2019 के बाद से सिर्फ काम कर रही है वहां की जो सुरक्षा एजेंसियां हैं, सिर्फ काम कर रही है वहां की जो जो पुलिस है, फौज है या अन्य जो अर्धसैनिक बल हैं। तो ऐसे में क्या, कैसे हम माने कि हम एक ऐसी डेमोक्रेसी हैं जिसे अवाम की चिंता है, जिसे समाज की चिंता है, जिसे हिस्सेदारी की चिंता है। कल्पना हम कर लेते हैं कि ठीक है, वहां के लोग जो हैं उसमें एक छोटा हिस्सा ऐसा है, सरकार भी यही कहती है कि बहुत कम लोग हैं जो मिलिटेंसी को सपोर्ट करते हैं या militant होते हैं, बहुत कम लोग हैं। अब तो संख्या एक सौ छिहत्तर, एक सौ अस्सी बताई जा रही है ऐसे लोगों की। तो आखिर जिस समाज में बहुत कम लोग militant रह गए हैं, उनके बड़े हिस्से को समाज के क्यों नहीं डायलॉग प्रोसेस में जोड़ा जाता है? क्यों नहीं? मास्को में तालिबान से बात कर सकती है हमारी सरकार, तो जम्मू कश्मीर के अवाम के नुमाइंदों से क्यों नहीं बात कर सकती है? वो जेलों में डालती है हमेशा लोगों को, जिनके साथ उसने सरकार बनाया उस चीफ मिनिस्टर को भी उन्होंने जेल में डाल दिया।
और जो जम्मू कश्मीर में मिलिटेंसी के दौर में वहाँ की आवाम में भी दिल्ली के एजेंट के तौर पे कहे जाते थे नेता, जिनको मुख्य धारा की पार्टियों का नेता कहा जाता है, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, मुफ्ती मोहम्मद साहब जो अभी नहीं है, और उनकी पुत्री जो महबूबा मुफ्ती हैं, इन सबको दिल्ली का एजेंट तक कह दिया जाता था अवाम के बीच, जम्मू कश्मीर की अवाम के बीच, क्योंकि अवाम में मिलिटेंसी का बहुत असर था। लेकिन हम, हमारी सरकार ने सबको जेल में डाल दिया था। अब जेल से बाहर आए हैं तो उनको गुपकार गैंग कहा जाता है, कोई कोई गैंग कह देता है, कोई पाकिस्तानी एजेंट उनको बता देता है। तो ऐसे में मुझे लगता है कि टोटल फेल्योर है हमारी समझ का, हमारी जो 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 हमारे जो शासक हैं, हमारी जो सरकार है, कि आखिर वो जम्मू कश्मीर को ले कहाँ जाना चाहती है। इसलिए तोहमत लगाने से केवल नहीं होगा, मुझे लगता है इस समय ज़रूरत है आत्मनिरीक्षण की, आत्मालोचना की, समझने की कि आखिर गलती कहाँ हो रही है। जम्मू कश्मीर को हम किस रूप में समझ रहे हैं, जम्मू कश्मीर को हम क्या एक ऐसा सूबा समझ रहे हैं कि जिसका जहाँ मिलिटेंसी की कोई का कोई इतिहास नहीं है। मिलिटेंसी का इतिहास है जम्मू कश्मीर में और उसको काउंटर करना है तो हमें समझदारी से के साथ काम करना पड़ेगा, पॉलिटिकल इश्यूज को पॉलिटिकल ढंग से हल करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है दोस्तों हमने अपनी बात कहने की कोशिश की है। और अंत में एक सवाल आपके दिमाग में भी हो सकता है कि आखिर उपाय क्या है, समाधान क्या है। कोई मेरे पास रेडीमेड फार्मूला नहीं है दोस्तों। इस देश के बड़े-बड़े जो स्ट्रेटजिस्ट हैं, योजनाकार हैं, जब उनके पास नहीं है तो मेरे जैसे एक साधारण पत्रकार के पास क्या होगा। लेकिन मैं चूँकि बीस बीसों साल से मैं कवर कर रहा हूँ जम्मू कश्मीर के इश्यूज को, इसलिए मैं समझता हूँ कि फिलहाल शुरुआत राजनीतिक फैसले से ही की जानी चाहिए। सिर्फ सुरक्षा बलों के बल पर हम जम्मू कश्मीर के मसले को एड्रेस नहीं कर सकते, न हल कर सकते हैं, और उसके लिए शुरुआत तो कहीं ना कहीं से करनी पड़ेगी। और मेरा मानना है कि फिलहाल आर्टिकल 373 और 35 ए से तो बात नहीं बनेगी, क्योंकि कोई सुनेगा नहीं। अगर कोई अवाम वहाँ की कहती है कि 370 को फिर से रिवाइव कर दो तो सरकार नहीं सुनेगी, न कोई और सुनेगा। तो शुरुआत की जानी चाहिए कि जम्मू कश्मीर राज्य की वापसी हो। जो केंद्र शासित क्षेत्र बनाया गया है उस व्यवस्था को खत्म किया जाए और एक संपूर्ण राज्य की तरह जैसे पहले वो था, एक सूबा, एक एक कंप्लीट राज्य के रूप में उसको मान्यता दी जाए। और जम्मू कश्मीर की विधानसभा का डिलिमिटेशन का जो प्रोसेस है उसको ईमानदारी से, ट्रांसपेरेंट ढंग से और सभी पॉलिटिकल पार्टीज के नेताओं के एक विचार विमर्श के बाद उसको कंप्लीट किया जाए और विधानसभा का चुनाव कराया जाए फौरन। लेकिन ट्रांसपेरेंसी होनी बहुत जरूरी है डिलिमिटेशन के पूरे के पूरे प्रोसेस में।
और दूसरी बात कि उसके साथ ही जुड़ा हुआ है लद्दाख का प्रश्न। लद्दाख के प्रश्न के बारे में मेरा यह मानना है कि लद्दाख में डेवलपमेंट काउंसिल के पास ज़्यादा अधिकार दिए जाएँ, लेकिन अगर वहाँ के लोग चाहते हैं करगिल और लेह दोनों क्षेत्रों के, तो उसको भी जम्मू कश्मीर में शामिल किया जाए पहले की तरह एक संपूर्ण राज्य के तौर पे। तो जम्मू कश्मीर नाम के राज्य को पुनः दर्जा दिया जाए संपूर्ण राज्य का, पूर्ण राज्य का। यहाँ से शुरुआत की जा सकती है। बाद में जो ऑटोनॉमी का इशू है, स्वायत्तता का इशू है, उसको भी उठाया जा सकता है, लेकिन शुरुआत तो कहीं से करनी पड़ेगी और article 370 पर भी जाना पड़ेगा, चाहे पॉलिटिकल लोग जाएँ चाहे जुडिशरी जाए। लेकिन आज की तारीख में 370, 35 ए या दूसरे जो इश्यूज हैं, इवन ऑटोनॉमी का इशू, वो दूर के मुद्दे हैं। इमीडिएट जो मुद्दा है वो राज्य की वापसी का है, राज्य के राज्य के रूप में उसको फिर से स्थापित करने का है। शुरुआत राजनीतिक प्रक्रिया की यहाँ से की जा सकती है। और याद रखिए मेरी अंतिम बात कि जम्मू कश्मीर अंततः राजनीतिक मसला है, इसका समाधान राजनीतिक प्रक्रिया के साथ ही होगा। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।